हेलो फ्रेंड्स, आज हम paneer की recipe बना रहे हैं बिल्कुल अलग तरीके से। इसको हम कुकर में बनाएँगे फ्रेंड। यूट्यूब पे पहली बार इस तरह का recipe आपको देखने को मिल रही है। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए, हमने सबसे पहले तीन प्याज चॉप करके इस तरह से बड़े बड़े स्लाइसेस में ऐड कर दिए हैं और इसमें हम कुछ सूखी मसाले ऐड करेंगे। तो दो बादाम ले लिए हैं, दस बारह कलियाँ लहसुन का, दो सूखी मिर्च, एक तेज़पत्ता, दो लौंग और दो इलायची लिए हैं और दो काली मिर्च और एक दालचीनी का टुकड़ा लिए हैं और ये सबको हम ऐड कर दिए हैं और स्वाद के अनुसार हम नमक ऐड कर लेंगे यहाँ पे और एक टमाटर को हम चॉप कर लिए हैं इस तरह से, उसका बीज निकाल लिए हैं और दो ग्रीन चिल्ली लिए हैं, उसको भी हम ऐड कर दिए हैं और एक गिलास हम ढाई सौ एम एल पानी इसमें ऐड कर दिए हैं और इसका हम कवर करके एक विसिल आने तक इसको हम कुक कर लेंगे। तो देखिए हम एक सीटी लगा के गैस का फ्लेम हम ऑफ़ कर देंगे और उसके बाद आपको दिखा रहे हैं इसका गैस निकल गया है। तो देखिए फ्रेंड, हमारे जो भी प्याज और टमाटर थे अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक बर्तन लेंगे और इसका पानी हम छान लेंगे। वो पानी हम बिल्कुल फेंकेंगे नहीं, हम जब इसका ग्रेवी बनाएँगे तो उसमें हम यूज कर लेंगे। तो देखिए हमने छन्नी में इस तरह से छान लेंगे और जो भी प्याज इस सब में पानी है उसको हम एक स्पून की हेल्प से उसको दबाते हुए हम सारा पानी निकाल लेंगे। तो देखिए फिर इस तरह से हम स्पून की हेल्प से दबाते हुए इसका सारा पानी हम निकाल लेंगे ताकि जब हम फ्राई करेंगे तो अच्छे से फ्राई होगा। तो यहाँ पे हम अच्छे से पानी इसका निकाल लेंगे। तो देखिए फ्रेंड, कितना इजीली से पानी हम इसे निकाल रहे हैं। इसको दबाते जाएँगे, पानी अपने आप अंदर बर्तन में निकल जाएगा। तो इसी तरीके से यहाँ पे रख देंगे, जो भी इसमें पानी होगा सारा निकल जाएगा। तब तक हम आगे का प्रोसेस कर लेते हैं फ्रेंड। देखिए हमने गैस पे पैन को चढ़ा दिए हैं और पैन बिल्कुल अच्छे से गर्म हो गए हैं। तो इसमें हम पाँच स्पून सरसों ऑयल ऐड कर दिए हैं और तेल अच्छे से जब गर्म हो जाएगा तो अब हम इसमें थोड़ा सा हम हल्दी ऐड करेंगे। और देखिए हमने paneer को इस तरह से चॉप कर लिए छोटे छोटे पीसेस में। तो इसको हम फ्राई करेंगे। आप चाहें तो यहाँ पे फ्राई नहीं कर सकते हैं, पर आज हम फ्राई करके बनाएँगे इसको। तो इसको हम दो से तीन मिनट एक तरफ अच्छे से फ्राई होने देंगे, उसके बाद हम पलट लेंगे।
तो देखिए हम इसी तरीके से हम पलट लिए हैं। इधर भी दो से तीन मिनट इस साइड भी हम अच्छे से इसको फ्राई कर लेंगे। जब तक ये गोल्डन ब्राउन जब तक ये गोल्डन ब्राउन कलर अच्छे से नहीं आ जाता है। तो देखिए फ्रेंड, ये अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गए हैं। तो अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं। तो देखिए हम इसी तरीके से सारे पीसेस को हम निकाल लिए हैं और इसी तेल में हम आगे का प्रोसेस करेंगे। तो देखिए हम एक स्पून जीरा को ऐड कर दिए हैं और इसके अलावा और कुछ भी ऐड नहीं करेंगे। यहाँ पे चाहे तो आप खड़ा धनिया ऐड कर सकते हैं, उससे अच्छा सा फ्लेवर आएगा। तो अब हम थोड़ा सा हल्दी ऐड कर दिए हैं और जो मसाले हमने छान के रखे थे उसको हम यहाँ पे ऐड कर दिए हैं। इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मसाले को हम चार से पाँच मिनट तक अच्छे से भून लेंगे। तो देखिए फ्रेंड, अब इसमें हम कुछ सूखी मसाले ऐड कर लेते हैं। तो हम सबसे पहले थोड़ा सा और हल्दी ऐड कर लिए हैं और थोड़ा सा नमक, क्योंकि हम नमक पहले ही ऐड कर दिए हैं। और ये हाफ़ स्पून हमने जीरा पाउडर ऐड कर दिए हैं और वन फोर्थ स्पून गोल की पाउडर ऐड किए हैं और एक चम्मच हम धनिया पाउडर ऐड कर रहे हैं और हाफ़ स्पून हम रेड मिर्ची पाउडर ऐड कर दिए हैं कलर के लिए और एक चम्मच हमने गरम मसाला को ऐड कर दिए हैं और ये सबको हम अच्छे से भून लेंगे। तो यहाँ पे हम दो से तीन मिनट और मसालों के साथ अच्छे से भून लेंगे। जब तक ऑयल रिलीफ नहीं कर दे तब तक हम इसको भूनेंगे। तो देखिए फिर अच्छे से मसाले हमारे फ्राई हो गए थे तो हम इसमें एक कप दूध ऐड कर दिए हैं। और दूध ऐड करते ही हम फ्लेम को लो करेंगे फ्रेंड्स। और लो फ्लेम करके हम चलाते हुए इसको जो भी दूध है अच्छे से सूख जाए तब तक हम इसको फ्राई करेंगे। तो इसी तरीके से चलाते हुए हम इसको फ्राई करेंगे। ये प्रोसेस कम से कम तीन मिनट तक करना होगा फ्रेंड्स। तो इसी तरीके से हम चलाते हुए फ्लेम को लो करके इसको हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो देखिए हमारे मसाले अच्छे से बिल्कुल फ्राई हो गया है और जो भी दूध था बिल्कुल अब्जॉर्ब हो गया है। तो अब हम देखिए जो पानी छान के रखे थे वो सारा पानी यहाँ पे ऐड कर लेंगे, क्योंकि ये पानी हम बिल्कुल फेंकेंगे नहीं, सारे मसाले इसमें इनहेंस है, इससे हमारे ग्रेवी में अच्छा सा फ्लेवर आएगा। तो सारे मसाले को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
और यहाँ पे हम बॉयल आने तक इसको कवर करके इसको हम कुक कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड, यहाँ पे हम कवर करेंगे और यहाँ पे फ्लेम हम हाई कर देंगे ताकि ये अच्छे से जल्दी से ये बॉयल आ जाए और फिर हम इसका फ्लेम मीडियम कर देंगे। तो देखिए हमने कवर कर दिए हैं और तीन मिनट के बाद आपको दिखाते हैं। तो देखिए फ्रेंड, तीन मिनट के बाद मैं आपको दिखा रही हूँ। देखिए बॉयल अच्छे से आ गया है तो एक बार हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे ग्रेवी को। अब हम जो फ्राई करके paneer रखे थे उसको हम डाल देंगे। और यहाँ पे चाहे तो फ्रेंड आप paneer को फ्राई भी खा सकते हैं, बहुत अच्छे लगते हैं। और इसको हम कवर करके पाँच मिनट तक कुक करेंगे ताकि paneer में अच्छे से मसाला इन्हेंस हो और उसमें फ्लेवर अच्छे से आए। तो यहाँ पे हम कवर कर दिए हैं। यहाँ पे फ्लेम हम मीडियम रखेंगे। तो देखिए फ्रेंड, पाँच मिनट बाद मैं आपको दिखा रही हूँ। देखिए अच्छे से बिल्कुल कुक हो गया है और ग्रेवी काफ़ी थिक भी हो गया है। और देखिए हमारे मसाले कितने अच्छे से ये मैश हो गए हैं। तो देखिए फ्रेंड, लग रहा है ना बिल्कुल ढाबा स्टाइल। तो फ्रेंड इजली आप इस तरीके से paneer बना सकते हैं। तो हम यहाँ पे गैस का फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और यहाँ पे हम थोड़ा सा धनिया ऊपर से छिड़क देंगे ताकि उससे फ्लेवर अच्छा है। और यहाँ पे चाहे तो आप कसूरी मेथी भी ऐड कर सकते हैं, उससे भी बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। तो यहाँ पे हम कवर करके पाँच मिनट के बाद आपको सर्व करके दिखाते हैं। तो देखिए फ्रेंड, वाव, देखिए कितना इसमें साइन और कितना ग्रेवी थिक हो गया, लग रहा है ना बिल्कुल ढाबा स्टाइल। तो देखिए फ्रेंड, कितना इजी तरीके से हमारे paneer recipe बन के रेडी हो गए। बहुत ही कम टाइम लगता है इस तरीके से बनाने में। तो आई हो फ्रेंड्स आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट्स करना नहीं भूलिएगा। और चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक नई recipe के साथ। तब तक thanks for watching, bye bye friends.